आप सभी का फिर्ट से एक बार स्वागत करते हैं आपकी अपने यूटूब चैनल कॉलेज अपडेट बाई अजीत बक्षर के इसे यूटूब चैनल में तो आज इस वीडियो के माध्यम से बात करेंगे बीर कॉर्सिंग विसो विदाले आरा का अशना तक पार्ट वन एक्जाम को लेकर सत्र का बात करें तो 2019 से 2022 के जितने भी चैनल इस बार पार्ट वन का एक्जाम घर वैठे दे रहें असांट वीर इस वीडियो के माध्यम से कोमेंट जब हम पढ़ रहें तो देख रहें कि वही चैनल इस वीडियो के माध्यम से बता देंगे जो भी चैनल भी तक असांट नहीं लेकर जाना है आपको assignment के साथ क्या क्या document लेकर जाना है कहीं कहीं collegeों में पैसा कभी मांग किया गया है चले उस college का नाम भी आपको बता देते हैं और आप यहाँ पे देख रहें कि क्या क्या document लेकर जाना है कि आप वहाँ पर जमा करते वक्त फिर से आपको घर आना न पड़े और फिर से आपको कॉलेज जाना न पड़े क्योंकि एक बार जाए और वहाँ से आप अपना कॉलेज में असाइमेंट जमा करके ही आईए तो आप यहाँ पर सबसे फ़ले जो नोटिस देख रहे हैं कि एक इस्वर यहाँ पर देख रहे हैं कि इस्वर दियाल भागवत परसाद सिंग कॉलेज यहाँ पर जो नोखा रोतास बिहार में कॉलेज परता है इससे पहले जो भी छात्र को बता दी कि 19-22 का पार्ट वन का असाइमेंट जमा हो रहे कहीं कहीं कॉलेजों में क्या है कि 200 विदाले का रूल कुछ और है कॉलेज का रूल कुछ और है कॉलेज बोलता है कि आपको 25 से 25 तक जमा कर देना है कहीं कहीं कॉलेज बोलता है कि 27 तक जमा कर देना है यहाँ तक कि 200 विदाले का जो अफिसियल नोटिस है कि आपको 30 तारीक के अंदर जमा कर देना है यह बहुते छातरों को डाउट है अब इसके साथ साथ कॉलेज का यहाँ पे नोटिस देखते हैं कि बोलता है कि आपको सबसीडरी में 5 कोईशन बनाना है अब वहीं बिक्के सीव जो अफिसियल बोलता है कि आपको 5 कोईशन से 1 बनाना है आई होग की कॉलेज में आप पड़ते हैं कोलेज में तो कॉलेज का बात आपको सुनना पड़ेगा कहीं कहीं कॉलेजों का यह भी नोटिस है कि आपको 5 सब्jeक्ट से जो भी आपका एक सब्चेक्ट है उसमें 5 कोईशन दिया गया है आपको पांचो कोशिचन का जबाब देना है कहीं कहीं कॉलेजों में एंबी कॉलेज है इधर कैमूर में कॉलेज है उधर भी कॉलेज में आपको सबसीडरी यहाँ तक कि साइंस में ज़्यादातर यह दिक्कत आ रही है फिजिक्स कमेश्ट्री सबसीडरी को लेकर मैथ को लेकर यह दिक्कत आ रही है आर्शोलेज चातरों के लिए कोई दिक्कत नहीं है लेकिन एक बार अपने कॉलेज में जाकर संपर्क जरूर कीजेगा क्योंकि क्या है कि इंडिविजूल हम लोग के पास जनकारी नहीं रहती है जो भी जनकारी होता है टेलीग्राम गुरूप के माद्धे हम से डाल देते हैं इस वीडियो के डिस्कीशन बोक्स में टेलीग्राम गुरूप मिलेगा आप वहां से यदि यूड जाते हैं तो छोटा से छोटा अपडेट आपको आंसर की भी वहां से मिलते रहेगा अब देखें यहाँ पर जो नोटीश देख रहे हैं कि 30 तारी के अंदर तो जमा करना है लेकिन यहाँ पर भीण की कारण यहाँ पर रोल नम्बर वाइज कर दिया गया है यह किस कॉलेज का नोटीश है तो आप यहाँ पर देख रहे हैं SDJN College आरा का है Next यहाँ पर देख रहे हैं कि यह भी SDJN College आरा में ही यह रूल नमबर वाइज लगा दिया गया है और यहाँ पर देख रहे हैं कि Allah Hafiz College आरा इसमें है कि आपको 30 तक यहाँ पर 28 तक डेट रखा गया है कि 22 से 28 तक जमा करना है इसके साथ साथ Arts और Science Commerce का डेट यहाँ पर फिक्स करके और आपर सब्जेक्ट का नाम रखके और आपको रूल नमबर यहाँ पर कर दिया है कि आपको इस रूल नमबर में जाकर जमा करना है Next जो आप यहाँ पर देखने की update था कि बहुत से चाहतर इस question को लिख लिए थे जो पुराना question था सतन अमरगा उसको लिख लिए थे तो यह देखे यह depend करता है college को कि यह copy जो है आपका college जाचेगा college जाच करके यह इसका marks file क्या होता है कि file त्यार करके उसमें आपका अंक जो है चरहा कर भी सोबिदाले को भेज देगा यह है अब college पर depend करता है कि आपका जो question है यह माने करता है कि पुराने वाले माने करता है यदि पुराना वाला माने कर देता है तो कोई दिकत नहीं अब यह रहा बाद तो यह college ही depend करता है तो यह जो भी छात्रे बना लिए हैं तो एक बार, कॉलेज में चले जाए है, सतन नमर का जो बनाए थे, सो नमर उसको माना गया था, alsd यदि कॉलेज में जाए, मोलता है कि आपको नायावाला बना करना है, तो आपको कॉलेज में नाया बना कर जाना पड़ेगा, यदि आपको पुराने पर जमा कर दिया है तो ठीक है आप पुराना पर जमा कर सकते हैं अब नेक्स्ट जो अपडेट है इस कॉलेज का की पैसा लेकर मांग किया गया था तो आप यहाँ पे देख रहें कि कॉपी जाचने के लिए अब यहाँ पे देखने कि आपको क्या क्या लेकर जाना है सबसे पले part 1 का प्रवेश पत्र यानि आपको admit card वहाँ पर लेकर जाना है इसके बाद assignment copy आपको लेकर जाना है folder में आपको stick file के साथ पांचो लेकर जाना है admit card लेकर जाना है इसके बाद आपको एक प्रमाण पत्र अधार card या कोई भी document लेकर जाना है इसके साथ साथ आपको परिछा form जो भरे हैं उसका भी एक प्रती ले लीजिएगा अब इसके बाद आपको क्या करना है कि जहाँ पर आपको copy जामा करेंगे आपको वहाँ पर मिलेगा file signature करने के लिए आप वहाँ पर signature जरूर करके आएगा बहुत दिकत हो सकता है तो आपके वीडियो की जमकारी दी गई आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके share कीजेगा सभी छात्रों के बिच तब तक के लिए बाई बाई टेक क्यार फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में